आपका पहला सवाल है, भारत के किस मेले को अंतरिक्ष से भी देखा जा सकता है? आपका ऑप्शन है ए माघ मेला, बी कुंभ मेला, सी पुष्कर मेला, डी सोनपुर मेला। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कुंभ मेला। आपका अगला सवाल है दो, केला किस देश का राष्ट्रीय फल है? आपका ऑप्शन है ए भारत का, बी नेपाल का, सी कंबोडिया का, डी पाकिस्तान का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कंबोडिया का। आपका अगला सवाल है तीन, मिनी ताजमहल किसे कहा जाता है? आपका ऑप्शन है ए लाल किला को, बी जामा मस्जिद को, सी बीबी का मकबरा को, डी इंडिया गेट को। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बीबी का मकबरा को। आपका अगला सवाल है चार, दुनिया का सबसे बुद्धिमान पक्षी कौन सा है? आपका ऑप्शन है ए तोता, बी कबूतर, सी हंस, डी ग्रे पैरट। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी ग्रे पैरट। आपका अगला सवाल है पाँच, किस देश में शराब पीने के लिए लाइसेंस लेना पड़ता है? आपका ऑप्शन है ए सिंगापुर में, बी दुबई में, सी अमेरिका में, डी उत्तर कोरिया में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी दुबई में। आपका अगला सवाल है छह, भारत की पहली फिल्म कौन सी है? आपका ऑप्शन है A Raja Harishchandra, B Sholay, C India Gate, D Mughal e Azam. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए राजा हरिश्चंद्र। आपका अगला सवाल है सात, किस देश में रविवार की छुट्टी नहीं होती है? आपका ऑप्शन है ए भूटान में, बी चीन में, सी यमन में, डी सऊदी अरब में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी यमन में। आपका अगला सवाल है आठ, किस जीव पर पेट्रोल डालने से वह मर जाता है? आपका ऑप्शन है ए बिच्छू, बी कछुआ, सी सर्प, डी कॉकरोच।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए बिच्छू। ठीक, आपका अगला सवाल है नौ, किस जानवर का दूध जमीन पर गिरते ही सख्त हो जाता है? आपका ऑप्शन है ए ऊंटनी का, बी हथनी का, सी शेरनी का, डी बकरी का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी शेरनी का। आपका अगला सवाल है दस, सहजन की सब्जी खाने से कितनी बीमारियों से बचा जा सकता है? आपका ऑप्शन है ए कैंसर की बीमारी, बी दिल की बीमारी, सी कोलेस्ट्रॉल की बीमारी, डी उपरोक्त सभी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। आपका अगला सवाल है ग्यारह, माउंट एवरेस्ट किस देश में स्थित है? आपका ऑप्शन है ए भारत में, बी नेपाल में, सी चीन में, डी पाकिस्तान में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी नेपाल में। आपका अगला सवाल है बारह, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? आपका ऑप्शन है ए महात्मा गांधी ने, बी सुभाष चंद्र बोस ने, सी जवाहरलाल नेहरू ने, डी लाल बहादुर शास्त्री ने। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी लाल बहादुर शास्त्री ने। आपका अगला सवाल है तेरह, शरीर का कौन सा अंग आग में नहीं जलता है? आपका ऑप्शन है ए आंख, बी कान, सी नाखून, डी दांत। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी नाखून। आपका अगला सवाल है चौदह, किस जानवर का दूध पीने से दिमाग तेज होता है? आपका ऑप्शन है ए गाय का, बी हिरण का, सी ऊंट का, डी हाथी का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए गाय का। आपका अगला सवाल है पंद्रह, भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? आपका ऑप्शन है ए यमुना नदी, बी गंगा नदी, सी गोदावरी नदी, डी कावेरी नदी। आपका सही जवाब क्या होगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।